हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर के बारे में जो कि depression की क्रॉनिक फॉर्म हम उसको कह सकते हैं। ये जो है एडल्ट्स में अगर दो साल तक कंटिन्यूस बना रहे और बच्चों में अगर एक साल तक ऐसा परसिस्टेंटली देखने को आपको मिलता है तो ये जो है इस डिसऑर्डर की डेफिनेशन को तभी पूरा कर पाता है। और इस डिसऑर्डर को हम साइकोलॉजिकल टर्म्स में Dysthymia के नाम से जानते हैं या फिर जो है इसको persistent depressive disorder P double D के नाम से भी जाना जाता है। तो मेनली जैसे कि मैंने कहा कि इसमें कंटिन्यूसली आपका मूड जो है लो बना रहता है और आपकी जो चीज़ें आपको डेली एक्टिविटीज़ की जो रूटीन के काम भी थे या जो करके आपको खुशी होती थी उनमें आपका इंटरेस्ट नहीं रहता है। वैसे तो ये प्रॉब्लम जो है मेजर depressive disorder जो रहते हैं उनसे कम सीवियर होता है, लेकिन क्योंकि परसिस्टेंटली आपका मूड इसमें ख़राब बना रहता है तो ये जो है लॉन्ग टर्म में आपके लिए बहुत प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो सकती है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रॉब्लम के बारे में आज हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं कि इसमें क्या सिम्टम्स रह सकते हैं, किस कारण से ऐसा होता है और इसको ठीक करने के लिए हम जो है क्या कर सकते हैं खुद से, और जो है अगर हमें किसी की जो है इसमें हेल्प ही लेना पड़े तो कैसा होगा, तो ये सब आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर पे। तो सिम्टम्स की अगर हम बात करते हैं Dysthymia में, जैसे कि इसकी डेफिन इसके जो नेमिंग की गई है परसिस्टेंट depressive disorder, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है हम इसका जो है सिम्टम भी समझ सकते हैं कि कंटिन्यूसली जो है आप इसमें सैड या फिर लो मूड में फील करते हैं। आपकी रोज़ की जो रूटीन एक्टिविटीज़ आप करते थे, जिनको करके आपको अच्छा फील होता था या आपको वो इंटरेस्टिंग लगती थी, उनमें जो है आपका जो है कोई भी जो है इंटरेस्ट नहीं रहता है। आपकी एपेटाइट चेंज हो जाती है, या तो आप बहुत ज़्यादा खाने लगते हैं या जो है आपकी भूख ख़त्म ही हो जाती है। इसी प्रकार से आपकी स्लीप डिस्टर्ब हो जाती है, या तो आ, कुछ लोग जो है बहुत ज़्यादा सोते हैं या उनको नींद ही नहीं आती है। अब क्योंकि इतना डिस्टर्ब एक्टिविटीज़ आपकी होगी तो उसकी वजह से आपको जो है बहुत ज़्यादा फटीग मतलब वीकनेस, थकावट जैसा महसूस होता है। अपना सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा लो आपको इसमें लगता है और जो है चीज़ों पे कंसंट्रेट करना बहुत डिफ़िकल्ट लगता है। कोई भी चीज़ को डिसाइड करना जो है बहुत मुश्किल हो जाता है, तो उसमें आप बहुत ज़्यादा जो है टाइम लगाने लगते हैं।
और जो है एक सबसे ज़्यादा जो चीज़ इसमें आपको देखने को आती है वो रहता है होपलेस फील। आपको जो है लाइफ में किसी भी चीज़ में जब इंटरेस्ट नहीं रहेगा तो आपको लगेगा कि ऐसा ही बेकार से ही जी रहे हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ से आपको कोई उम्मीद नहीं है। तो ये होपलेस फील जो है आपको और ज़्यादा जो है डिप्रेसिव जोन में इसमें लेकर जाती है। तो ये तो हुए फ्रेंड्स सिम्टम्स की बात। तो अगर हम इसके कॉज देखते हैं कि ऐसा क्यों हो जाता है, वैसे तो कोई एग्जैक्ट कॉज इसके लिए नहीं दिया गया है, फिर भी अगर जो है हम जो है सिम्टम्स और जो है पूरा उसको देखने की कोशिश करते हैं, पूरा सिनेरियो को, जो लोग जो है Dysthymia से अफेक्टेड होते हैं तो उनमें जो मेन कारण निकल के आते हैं उसमें सबसे पहले है फैमिली हिस्ट्री। तो अगर किसी लोगों को अपनी पास्ट जनरेशन्स में इस तरह की प्रॉब्लम है तो बच्चों में ये जो है प्रॉब्लम देखी जाती है। या फिर जो है आपके ब्रेन में कोई केमिकल इम्बैलेंस, जैसे कि जो है जो सेरोटोनिन टाइप के जो न्यूरोट्रांसमीटर्स रहते हैं वहाँ पर अगर कोई इम्बैलेंस हो जाता है। थर्डली अगर आप क्रॉनिक जो है स्ट्रेस से गुज़र रहे हैं, कोई ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस आपको बचपन में हुआ है या फिर जो है यंग एज में भी हुआ है, तो वो भी जो है आपकी इस मूड को जो है बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है, क्योंकि जो है कोई भी लाइफ में घटी हुई जो दुर्घटना जो आपको मेंटली प्रेशराइज़ करती है वो जो है आपका पूरी पर्सनालिटी को चेंज करने के लिए काफ़ी होती है। इसके बाद जो है आपका जो पर्सनालिटी ट्रेट्स होते हैं उसमें अगर आपका सेल्फ एस्टीम कम है तो भी जो है आप इस depression का शिकार हो सकते हैं। तो ये कुछ कॉज हो सकते हैं जिस वजह से जो Dysthymia की प्रॉब्लम है लोगों में देखी जाती है। और अगर हम कुछ स्टैटिस्टिक्स की यहाँ पर बात करें तो जो 13 टू 18 ईयर का एज ग्रुप है वो इससे ज़्यादा अफेक्ट रहता है इस प्रॉब्लम से। उसको जो है बताया गया है कि 11.2% जो बच्चे हैं वो इस प्रॉब्लम से इस एज ग्रुप के 13 टू 18 के वो अफेक्ट करते हैं। और जो है एडल्ट्स की अगर हम बात करते हैं तो एडल्ट्स का पोर्शन भी इसमें रहता है, लेकिन वो काफ़ी कम है, उसको हम 1.5% कंसिडर करते हैं। फिर भी जो है अगर हम मेल और फीमेल्स को देखते हैं इसमें वहाँ पर भी जो है गर्ल्स का जो है इसमें जो है अफेक्ट होने का पोर्श जो पोर्शन है, जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा रहती है। तो ये कुछ स्टैटिस्टिक्स दिए गए हैं इस प्रॉब्लम के लिए कि जो है कितने लोग इसके जो है अफेक्ट होते हैं और कौन सा एज ग्रुप आपको इन इनको अफेक्ट करता है। लेकिन अगर हम इसकी कॉम्प्लिकेशन देखें तो क्या हो सकता है। अब क्योंकि कहा गया है कि ये मेजर depressive disorder से कम सीवियर है, स्टिल अगर ये प्रॉब्लम आपको कंटिन्यूस में जो है बनी रहती है तो ये आपका क्वालिटी ऑफ़ लाइफ तो डेफिनेटली डिस्टर्ब करती ही है क्योंकि आप हर टाइम लो मूड में रहते हैं। और जो है अगर लंबे समय तक ये चलते रहेगी तो आप जो है उस जो लो लेवल का जो depression है उससे आप मेजर depressive disorder में जा सकते हैं। आपकी जो सुसाइडल टेंडेंसीज जो रहती हैं वो इसमें इंक्रीज़ हो जाते हैं। आपके पर्सनल रिलेशनशिप इसमें अफेक्ट हो सकते हैं। आपका जो काम पे या स्कूल पे जो एनवायरनमेंट है वो वहाँ पे आपको डिफ़िकल्टी फ़ील होगी। और इसके साथ ही आपकी मेंटल हेल्थ के साथ साथ आपकी फ़िज़िकल हेल्थ पे भी जो है फ़र्क पड़ेगा। आपको हर समय अपना बॉडी में पेन फील हो, होगा क्योंकि जो सैडनेस का जो पूरा जो है ये आपकी जो है पर्सनालिटी बन जाएगी तो उसकी वजह से आपको हर टाइम लो लो फील के साथ साथ आपको लगता है कि आप हर समय बीमार हैं, आपकी बॉडी दर्द कर रही है, आप कुछ करने के लिए कैपेबल नहीं है। तो ये प्रॉब्लम जो है आपको लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकती हैं अगर आप जो है इसको ट्रीट करने की, की तरफ़ जो है ध्यान नहीं देंगे। तो फ्रेंड जब ट्रीटमेंट की बात आती है तो हमें सबसे पहले इसमें इम्पॉर्टेंटली हमें ये देखना होता है कि आ, क्या आपको इसमें डॉक्टर की ज़रूरत है या आप खुद से भी जो है इसके लिए कुछ कर सकते हैं। तो अगर साइकोथेरेपी की आपको ज़रूरत पड़ती है, डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है तो आपको ज़रूर डॉक्टर की हेल्प लेनी चाहिए। साइकोथेरेपी में जो है बहुत सारी जो है टेक्निक्स हैं जिन जिससे जो है आपको काफ़ी मदद मिल सकती है। उसमें से एक टेक्निक रहती है सीबीटी, जिसको हम कोग्निटिव बिहेवियर थेरेपी कहते हैं। उस थेरेपी में जो है आपको आपके जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो आपके नेगेटिव थॉट को कैसे मैनेज करें वो आपको सिखाएँगे। किसी भी डिफ़िकल्ट सिचुएशन से कैसे कोप अप करना है ये स्किल आपको ज़रूर उसमें सिखाई जाती है। और ऑल इन ऑल अगर हम बात करें तो आपका पूरा पर्सनालिटी जो है इन थेरेपीज़ के साथ में जो है इसमें चेंज हो जाता है और आपका लाइफ के प्रति पर्सपेक्टिव बदलेगा। तो ऑब्वियस है आपका मूड भी जो है इसमें चेंज होगा और आप इस depression से बाहर आ पाएँगे। स्टिल अगर थेरेपी से हेल्प नहीं मिल रही है तो आपके डॉक्टर जो हैं आपको कुछ एंटी डिप्रेसेंट्स जो हैं एडवाइस करते हैं, वो आप ले सकते हैं। एंटी डिप्रेसेंट्स एलोपैथी में भी काफ़ी बताए गए हैं और एंटी डिप्रेसेंट्स जो हैं आयुर्वेद में भी जो है काफ़ी सारी हर्ब्स हैं जो एंटी डिप्रेसेंट का काम करते हैं, जैसे कि ब्राह्मी, अश्वगंधा, शंखपुष्पी। तो इस प्रकार की कुछ हर्ब्स हैं जो काफ़ी अच्छा काम करती हैं आपके depression को दूर करने के लिए, वो आप अपने डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। इसके बाद ख़ुद के लिए आपने क्या करना है, आप खुद के लिए अपना जो है लाइफस्टाइल चेंज कर सकते हैं। उसमें जो है कुछ चीज़ें आप इंक्लूड करेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा, जैसे कि आप अपना एक एक्सरसाइज पैटर्न डिसाइड कर सकते हैं जिससे कि आपका बॉडी फिज़िकली एक्टिव होगा और आपका मूड अपलिफ्ट होगा। आप योगा की, मेडिटेशन की हेल्प ले सकते हैं।
आप हेल्दी डाइट फॉलो करें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा जो है जंक खाते हैं उतना ही आपके मूड पे जो है वो असर डालता है। आयुर्वेद में भी कहा गया है कि आप जैसा खाएँगे आपका मन जो है वैसा ही हो जाएगा। और जो है आप अच्छी स्लीप लें, अगर जो है इंसान सोता नहीं है तो जो है उसका जो नेचर है बहुत ज़्यादा अफेक्ट बिल्कुल इसमें होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आपको जो है आपकी बॉडी को रेस्ट देना भी उतना ही ज़रूरी है और अपने जो है आपके स्ट्रेस के कारण जो हैं उनको रिड्यूस करने की आपने कोशिश करना चाहिए। अपने स्ट्रेस को दूर करने के लिए आप खुद के लिए जो है एक सपोर्ट सिस्टम बिल्ड कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने फैमिली की, अपने फ्रेंड्स की हेल्प ले सकते हैं। ऐसे लोगों को अपने लाइफ में ऐड करें जो आपको समझते हों, जो आपको सपोर्ट करें, जो आपकी बात को सुनें, तो आप डेफिनेटली जो है इस प्रॉब्लम से बहुत आसानी से बाहर निकल पाएंगे, बशर्ते कि आप खुद इससे निकलना चाहते हैं। तो इसके लिए थोड़ा एफर्ट आपने खुद करना है, थोड़ी आप हेल्प ले सकते हैं, तो कोई मुश्किल नहीं है ऐसी प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि डिप्रेसिव इंसान जो है लाइफ को पूरे तरीके से नहीं जी सकता। तो लाइफ को अच्छे से जीने के लिए चाहे डिप्रेशन कम सीवियर है या ज़्यादा, आपको उससे बाहर निकलना ही चाहिए और अपनी लाइफ को आप पूरा एंथुजियाज़्म के साथ जो है जीना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक ही लाइफ मिलती है इंसान को। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप इन सारे टिप्स को इस्तेमाल करेंगे और अपने जो है कोई भी इस प्रकार की जो डिप्रेसिव कंडीशन है उससे आसानी से बाहर निकलने में आपको ज़रूर इस वीडियो की जो है थोड़ा हेल्प ज़रूर मिले। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.